Very very good evening to all of you. तो डियर स्टूडेंट, लास्ट क्लासेस में हमने कैलकुलस स्टार्ट किया था और कैलकुलस की स्टार्टिंग हमने डेरिवेटिव से किया था। डेरिवेटिव्स के हमने मीनिंग को समझा, कॉन्सेप्ट समझा, उसके बाद कुछ बेसिक रूल्स को हमने समझा डेरिवेटिव का। अब बेसिक रूल को समझने के बाद हर रूल के ऊपर हमने कुछ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस भी की है। आज की क्लासेस में हम उन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस थोड़ा और बढ़ाएंगे और थोड़े रूल्स को और बढ़ाएंगे। आज हम चेन रूल को भी समझेंगे और क्वेश्चंस की प्रैक्टिस भी साथ साथ करेंगे। देखिएगा, आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो कि पहले उनका मैथ्स बैकग्राउंड नहीं रहा है, और पहले मैथ्स बैकग्राउंड नहीं रहने का मतलब ये हुआ कि इलेवन ट्वेल्थ में ना मैथ्स होने का मतलब हुआ कि लास्ट टाइम उन्होंने टेंथ क्लास में पढ़ा था, तो लगभग लगभग उनका तीन साल का जो है आसपास का, उससे भी ज्यादा का उनके पास में गैप है। तो इतने गैप में तो बेसिक कैलकुलेशन इंसान भूल जाता है, तो यहाँ पर कैलकुलेशन भी है और एक नया कंसेप्ट भी है, तो थोड़ा सा एक क्लासेस और लग जाएगी क्वेश्चंस के प्रैक्टिस के ऊपर और कुछ नए रूल्स को और बेहतर तरीके से आप समझ जाएंगे तो आगे चल करके आपके लिए काफी कन्वीनियंट होने वाला है। इसलिए आज की क्लासेस में क्वेश्चंस की प्रैक्टिस और नए रूल के ऊपर क्वेश्चंस की प्रैक्टिस और करनी है। प्रैक्टिस के लिए कह रहे हैं क्वेश्चन भेज दो, ठीक है जी, आपका आज तो नहीं कल आपको क्वेश्चन मिल जाएगा। ये कुछ हमने बेसिक कॉन्सेप्ट समझ लिया था, बेसिक रूल्स को हमने समझ लिया, क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर लेते। साथ साथ आप भी रजिस्टर पेन लेकर के बैठिए बिल्कुल, और आप भी क्वेश्चन करते रहिए। मैं तो समझाऊंगा तो मुझे टाइम थोड़ा लगेगा आपसे ज्यादा, लेकिन आप जो हैं कर रहे हैं तो आपको टाइम कम लगेगा। तो अगर आपको लगता है कि आप क्वेश्चन को कर पाएंगे तो प्लीज सॉल्व करके कमेंट में आंसर लिखिए। अगर आपको लगता है नहीं कर पाएंगे तो बिल्कुल लिखने की कोई जरूरत नहीं, प्लीज सामने देखिए आप अच्छे से। देखिए बच्चे, अब आपके पास में फॉर एग्जांपल ये फंक्शन है, तो इसका आपको डेरिवेटिव लेना है। अब आपके पास जो ये फंक्शन है, मैं इसको फंक्शन को मैं एफ एक्स बोल रहा हूं, ठीक है, ये आपका एफ एक्स फंक्शन है। आपका एफ एक्स फंक्शन क्या है, सेवन बाय, फंक्शन को बेसिकली एफ एक्स से रिप्रेजेंट करते हैं, seven by three x raise to power three by two. अब आप बच्चे इसका आप डेरिवेटिव ले रहे हैं, तो डेरिवेटिव किसके रिस्पेक्ट में लिया जाएगा, तो जो आपके फंक्शन में आपके जो वेरिएबल है उसके रिस्पेक्ट में लेते हैं। आपके फंक्शन में कौन सा वेरिएबल है, एक्स है, तो एक्स के रिस्पेक्ट में लेंगे। तो आप यहां पर डेरिवेटिव ले रहे हैं किसका, डेरिवेटिव अपने फंक्शन का ले रहे हैं और विद रिस्पेक्ट टू आप एक्स के, this one. अगर आप इसको सॉल्व करते हैं बच्चे तो आपके पास एक कांस्टेंट नंबर का कुछ भी नहीं होता है, ध्यान रखिएगा, कांस्टेंट नंबर अपनी जगह ही रहता है। क्लियर है? तो seven by three into power आपका नीचे आ जाता है, तो थ्री बाई टू इंटू एक्स और x raise to power, power में वन माइनस हो जाएगा, तो थ्री बाई टू में से अगर आप वन माइनस कर देंगे तो आप सॉल्व करेंगे आप, तो क्या आपके पास मारा तीन से तीन आपका वैसे ही एलिमिनेट हो गया, तो सेवन बाय आपका क्या है टू और एक्स रेज टू पावर आपके पास में वन बाय टू, क्योंकि टू माइनस हो गया तो आपके पास में वन बाय टू। क्लियर है बच्चे? थोड़ा अब डिपेंड करता है आपने क्या आंसर मार्क करना है, तो ये आपके पास में थ्री पॉइंट फाइव और किसी के ऊपर पावर वन बाय टू हो तो बेसिकली वो रूट ही होता है, तो रूट एक्स भी बोल सकते हैं आप, या फिर यहीं पर भी अपना छोड़ सकते हैं। क्लियर है बच्चे? Seven by two root x, very good. अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। आपके पास में बी, तो ये भी हमारे पास में एक फंक्शन है एफ एक्स, और ये फंक्शन हमारे पास में है वन थाउजेंड डिवाइडेड बाय, देखिए ये आपके पास में जो भी है थ्री फोर फाइव, इसका मतलब क्या होता है इनवर्स पावर, इसका मतलब होता है इनवर्स पावर। तो एक्स रेज टू पावर आप इसको क्या बोल सकते हैं वन बाय थ्री। मैं फिर से रिपीट कर देता हूं कि आपके पास में बच्चे वन थाउजेंड है और नीचे आप इसको लिखेंगे x raise to power one by three, ऐसा आप लिख सकते हैं। ठीक है, चलिए डेरिवेटिव लेते हैं। आप किस फंक्शन का, आप अपने एफ एक्स फंक्शन का ले रहे हैं, किस रिस्पेक्ट में ले रहे हैं, आपके फंक्शन में एक्स वेरिएबल है तो आप जो है डी एक्स सॉल्व करेंगे क्या आएगा। ये कांस्टेंट नंबर का कुछ नहीं होता, जो पहले बताया था मैंने वही बात मैं अभी भी कह रहा हूं। हाँ, आप इसको ऐसे लिख सकते हैं, अभी डेरिवेटिव मैं ले नहीं रहा हूं, क्योंकि मैं डेरिवेटिव इसलिए ले रहा हूं क्योंकि जो फंक्शन है वो बेसिकली मेरी कोशिश रहती है कि वो न्यूमरेटर में आ जाए। कहां पे, जिसके रिस्पेक्ट में नहीं ले रहा हूं मैं एक्स के वेरिएबल की, तो वेरिएबल आपका न्यूमरेटर में होना चाहिए। तो मैं अभी इसको, इस फंक्शन को थोड़ा ऐसे लिख देता हूं, एफ एक्स को ही सेम चीज को मैं ऐसे लिख देता हूं वन थाउजेंड और एक्स के पोजीशन चेंज करता हूं, जैसे डिनोमिनेटर से न्यूमरेटर में ले जाता हूं, न्यूमरेटर से डिनोमिनेटर में ले जाता हूं, तो बस पावर वही रहता है, साइन चेंज हो जाता है पावर का। तो आप जिस वेरिएबल के रिस्पेक्ट में आप डेरिवेटिव कर रहे हैं, अगर वो वेरिएबल डिनोमिनेटर में है तो आप कोशिश करें कि उसको आप न्यूमरेटर में लेकर के जाएं। जैसे एक्स डिनोमिनेटर में है तो एक्स न्यूमरेटर में लेकर जाओगे, बस फर्क पड़ेगा पावर इसका माइनस में हो जाएगा। अब आप इसका डेरिवेटिव करें, आप डेरिवेटिव कर रहे हैं अपने एफ एक्स फंक्शन का with respect to derivative x, तो आपका कांस्टेंट नंबर पे कोई फर्क नहीं पड़ता है, ये बात मैं बता चुका हूं ऑलरेडी। ये आपका माइनस वन बाई थ्री यहां आ जाएगा, माइनस वन बाई थ्री और एक्स रेज टू पावर, अब पावर में माइनस वन बाई थ्री तो पावर में माइनस वन हो जाता है। सॉल्व करेंगे आप इसको तो आपके पास में यहां पर minus one thousand by three और into x raise to power minus four by three, minus four by three. अभी कैसे आया, माइनस वन बाई थ्री और माइनस वन, एलसीएम लेंगे तो तीन आपका आ जाएगा, तो माइनस वन इंटू आप माइनस आपके इंटू थ्री, तो क्या आ जाएगा माइनस फोर बाय थ्री। अब ये चीजें कैसे आई है, ये कैलकुलेशन कैसे हुआ, तो मैंने आपको पहले ही कह दिया था कि बेसिक कैलकुलेशन की अगर आपको रिक्वायरमेंट है तो प्लीज बच्चों आप अपनी टीम से कांटेक्ट कीजिए कि सर मुझे बेसिक, क्योंकि आपको पढ़े हुए दो तीन साल हो गए हैं और इस दो तीन साल में आपका बेसिक कैलकुलेशन भी कुछ बच्चों के माइंड से बिल्कुल आउट हो गया होगा, ठीक है। और आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे भी होंगे जिनका मैथ्स को छोड़ने का कारण यही हुआ होगा कि मैथ्स में उनका कैलकुलेशन या मैथ्स में उनका इतना इंटरेस्ट नहीं रहा है पहले, तभी उन्होंने इलेवन ट्वेल्थ में मैथ्स नहीं लिए। तो मैं इस स्टूडेंट के लिए बात कर रहा हूं। देखिए जीरो टू हम एडवांस कवर करेंगे, जिनको मैथ्स अच्छे से आती है वो भी कंफर्टेबल हो जाएंगे कैलकुलेशन के अंदर, लेकिन जो जीरो लेवल के बच्चे हैं तो आपकी कैलकुलेशन में प्रॉब्लम हो सकती है, इसकी पॉसिबिलिटीज बहुत ज्यादा है, मेरे लिए कोई हैरान होने वाली बात नहीं है। इसलिए मैंने उसकी एक अलग से फोल्डर बनाया हुआ है बेसिक कैलकुलेशन, ठीक है ना, जीरो लेवल कैलकुलेशन, जिसमें कि एलसीएम लेना, एक्स की वैल्यू फाइंड करना, काटना, ये सब बेसिक सी चीजें सिखाई गई हैं। ज्यादा बड़ी लंबी क्लास नहीं है, वो आपका आठ से दस लेक्चर की क्लासेस होंगी, उसको दस लेक्चर अटेंड कर लोगे तो कैलकुलेशन की प्रॉब्लम हमेशा के लिए खत्म हो जाएगी आपकी, ठीक है बच्चे। तो उसको आप ले लीजिएगा। तो ये बेसिक कैलकुलेशन है, लेकिन मैं बैचेस के अंदर आगे बढ़ूंगा तो मैं इस बेसिक कैलकुलेशन को एलसीएम ले लेकर के वहां पर दिखाऊंगा नहीं, इसलिए आपको एक पहले से फोल्डर बना करके मैंने दे दिया है, ठीक है। आप में से एसआरसीसी के कितने स्टूडेंट हैं, आप कौन कौन से कॉलेजेस के, साथ साथ आप कमेंट करते रहेंगे। जो बच्चे एसआरसीसी के हैं और किस स्टेट से, कमेंट करते रहिए, थोड़ा जान पहचान भी होते रहे। बाकी मैं आपको बता ही रहा हूं इसको कैसे करना है अपने। आइए इसको आगे मैं कंटिन्यू कर रहा हूं। तो मेरे पास में क्या आया बच्चे आंसर में, माइनस, उसको स्पेस को कम नहीं कर सकते हम, देखिए तो इसको मैं यहां लिख देता हूं। तो क्या है minus one by three minus sorry one thousand by three, और पावर नेगेटिव नहीं छोड़ते हैं, पावर पॉजिटिव होना चाहिए हमारा। तो पावर को, पावर का साइन कैसे चेंज होता है उसको समझ लीजिए। पावर का साइन अगर आपको चेंज करना हो तो वही कहानी होगी कि बेस की पोजीशन चेंज होगी। तो बेस क्या हो जाएगा आपका, जो x है ये क्या हो जाएगा इंटू वन बाय एक्स, और पावर क्या हो जाएगा इसका फोर बाय थ्री। क्लियर है बच्चे? तो अब आपके फाइनली ये क्या आ गया आपका डिनोमिनेटर में आ गया। तो आप कैसे भी आंसर छोड़ दें, डिपेंड करता है आपका फाइनल आंसर क्या आपका आएगा। क्लियर है बच्चे? चलिए अब यहां पर आपके पास में एक फंक्शन दिया हुआ है, साथ साथ करते रहें। F x x raise to power five plus x raise to power two, solve करेंगे आप, आपके पास में डेरिवेटिव आप लेंगे किसका, एफ एक्स फंक्शन का, with respect to d x. तो डेरिवेटिव लेंगे तो आपको प्लस माइनस में क्या होगा, हर किसी का लेना पड़ेगा। इसका लेंगे आप तो ये फाइव और पावर में एक माइनस चार, टू पावर में एक माइनस तो एक, तो पावर एक लिखने की जरूरत नहीं है। तो ये आपका फाइनल आंसर है। यहां पर आप देखेंगे तो आप इसका डेरिवेटिव अगर आप लेते हैं तो डिनोमिनेटर में एक्स है, तो एक काम कर सकते हैं आप बच्चे, क्या कि पहले मैं इस फंक्शन को थोड़ा सही तरीके से लिख देता हूं। क्या है, एक्स की पावर थ्री प्लस वन। आप सोच रहे हैं इसका डेरिवेटिव कैसे होगा, तो आप एक काम कीजिए, आपके पास में एफ एक्स है तो आपका जब भी प्लस माइनस हो और डिनोमिनेटर में कोई नंबर हो तो इसका मतलब होता है कि वो सबके नीचे है, वन अपॉन एक्स, ऐसे आप लिख सकते हैं। ठीक है बच्चे, अब सॉल्व करेंगे तो आपके पास में एफ एक्स आपके पास में आ गया, तो ये तीन बार एक्स है, x into x into x, तो एक बार से एक बार कट जाएगा तो एक्स पावर दो बचेगा। और वैसे भी डिवाइड करते हैं अगर आप और बेस सेम है तो पावर माइनस हो जाती है। अब सॉल्व करेंगे इसमें आप प्लस, ये तो आपके खैर आपके पास में वन बाय एक्स ही रहेगा। अब जरा इसका डेरिवेटिव लेते हैं। डेरिवेटिव आपके पास में लेना है किसका, अपने एफ एक्स फंक्शन का विद रिस्पेक्ट टू एक्स। अब सॉल्व करेंगे तो पहले का तो सिंपल है कि टू एक्स आ गया, इसका क्या आएगा, मैंने वन अपॉन एक्स का लास्ट क्लासेस में, मैंने वन अपॉन एक्स का लास्ट क्लास में डायरेक्ट आपको बता रखा है क्या होता है, minus one upon x square. ये बात ऑलरेडी डिस्कस हो चुकी है हमारी बच्चे कि वन अपॉन एक्स क्या होता है। थोड़ा सा बेसिक सी चीजें ध्यान रखेंगे आप। तो आपके पास में ये आपका इसका डेरिवेटिव आ गया। ये चीजें कुछ, हाँ जी, तो अब इसका आप डेरिवेटिव लेंगे तो डेरिवेटिव किस तरीके से आप लेंगे, आपके पास में जो फंक्शन है वो फंक्शन आपके पास में है two x raise to power four minus three x raise to power three plus five x raise to power two plus x. ये देखो, ये जो हो रहा है ना, ये क्यों हो रहा है पता है आपको? ये मच्छर जो है एक, ये इस पे बैठ रहा है। अच्छा जी, मतलब इतना टच कमाल का है इसका कि एक मच्छर भी इसको जो है बैठ जाए तो फाइल ही बंद कर दे वो। अब यार कहीं वो फाइल गई कहाँ, इतनी ये सारा कौन चला रहा है? मैं नहीं चला रहा, ये मच्छर चला रहा है, एक मच्छर जो बैठा हुआ है, कहाँ है वो? अरे भाई साहब कहाँ क्या कर रहे हो यार, कहाँ से क्या ऑपरेट कर रहा है, कहाँ बैठा हुआ है, कुछ का कुछ कर रहा है भाई। अभी रुकिए, पहले थोड़ा सा मुझे होल्ड करने दीजिए।
अब मैंने जो क्वेश्चन करवाए थे ना, वो क्वेश्चन सारे के सारे तो नहीं गए। हम्म, चलो कोई बात नहीं, वो दोबारा लिख दूंगा मैं। ई पार्ट कर रहे थे ना, ये हो गया था, ये हो गया था, ई पार्ट कर रहे थे हम। हेलो, हाँ जी बच्चे देखें जरा, तो आपके पास में फंक्शन क्या है? आपके पास में बच्चे फंक्शन है f x equals to two x raise to power four minus three x raise to power three plus five x raise to power two plus x plus four. इसका डेरिवेटिव आप ले रहे हैं, फंक्शन अपना आपके पास में एफ एक्स अपॉन में आ, आपके जो फंक्शन में कौन सा वेरिएबल है एक्स, तो आप अपने डी एक्स के रिस्पेक्ट में ले रहे हैं, तो सबका इंडिविजुअल करेंगे। तो ये चार यहां आ जाएगा नीचे, तो क्या हो जाएगा, गुणा कर देगा ना इसको, आठ कर देगा और पावर में एक कम हो जाएगा। यही तीन यहां आ जाएगा तो क्या करेगा, मल्टीप्लाई कर देगा, पावर एक कम हो जाएगा। यही दो यहां पर आ जाएगा आपका तो टेन हो जाएगा, पावर एक कम, तो एक लिखने की जरूरत नहीं है। और ये जहां पर सिर्फ और सिर्फ वेरिएबल है तो उसकी जगह पर एक आ जाता है बस, और जो कांस्टेंट नंबर है वो आपका जीरो हो जाता है। तो कुल मिलाकर करके आपका रिजल्ट क्या रहा, eight x raise to power three minus nine x की power two plus ten x and plus one, ये आपका फाइनल आंसर रहा। क्लियर है बच्चे? उम्मीद करता हूं कि आपको चीजें बेहतर तरीके से समझ में आ रही होंगी। अब जैसे आपके पास में ये है, इसका डेरिवेटिव आपका क्या होगा, तो बात करते हैं इसके डेरिवेटिव की। फंक्शन आपके पास में है एफ एक्स इक्वल्स टू, आपके पास में है एक फंक्शन है given f x equals to five x plus eight upon sixteen. तो आप इसका डेरिवेटिव लेंगे बच्चे आप, तो सबसे पहले कांस्टेंट नंबर है आपके पास में एक, ठीक है। कैसे, मैं इसको थोड़ा फंक्शन को थोड़ा सिंप्लीफाई करें, क्योंकि ऐसे तो आप ले नहीं पाएंगे डेरिवेटिव, सबके नीचे है, तो आप इंडिविजुअल के आप नीचे लेकर के जाया करें जब सबके नीचे कुछ हो तो सिक्सटीन और ये एट बाई सिक्सटीन, क्योंकि प्लस माइनस होता है तो सबके नीचे होता है, ठीक है।
फंक्शन को सिंप्लीफाई करें फिर बाद में डेरिवेटिव लें। शुरुआत में डेरिवेटिव अगर आप लेने लग जाएंगे, अगर आपका फंक्शन सिंप्लीफाई नहीं है तो आप वहां कंफ्यूज हो जाएंगे। तो ये आपके पास में तो खैर फाइव बाय सिक्सटीन और ये आपके पास में एक्स है और ये प्लस आपका वन बाय टू है। चलिए अब डेरिवेटिव लेते हैं। तो डेरिवेटिव अगर आप लेंगे आप अपने एफ एक्स फंक्शन का विद रिस्पेक्ट टू आप एक्स डी एक्स, तो इक्वल्स टू क्या आपके आएगा, इक्वल्स टू आपके पास में आएगा, यहां से देखिएगा क्या रहेगा, सब जब एक्स रहता है तो वो एक्स एलिमिनेट हो जाता है डेरिवेटिव में, तो बस कांस्टेंट नंबर ही बचता है, और जब कोई कांस्टेंट नंबर होता है वो जीरो हो जाता है, सिर्फ फाइव बाय सिक्सटीन ही इसका डेरिवेटिव होगा। उम्मीद करता हूं आप डेरिवेटिव लेना सीख रहे हैं। बस दो रूल और समझ लीजिए, एक तो chain rule, quotient rule, product rule, तीन रूल और पढ़ लीजिएगा, डेरिवेटिव की प्रैक्टिस कर लीजिएगा। एप्लीकेशन में इकोनॉमिक्स का कंसेप्ट का यूज है वो मैं बहुत बेहतरीन तरीके से आपको समझा दूंगा, क्योंकि मैं आ, मेरा बैकग्राउंड इकोनॉमिक्स का रहा है, एक ऑनर्स का रहा है, तो बहुत बेहतर तरीके से मैं आपको जो है इकोनॉमिक्स अच्छे से उसके मीनिंग, कॉन्सेप्ट, लॉजिक के साथ मैं एक्सप्लेन कर दूंगा। आप इजीली आप हर क्वेश्चन के आप इक्वेशंस बना सकते हो और सॉल्यूशन की प्रॉब्लम मैं पहले सॉल्व कर रहा हूं आपकी। क्लियर है बच्चे? चलिए आगे कंटिन्यू करते हैं। तो आपके पास में ये, आपके पास है लॉग फाइव। बेसिकली लॉग क्या होता है, लॉग क्या होता है लास्ट क्लास में मैंने बताया नहीं था आपको, मैं फिर भी थोड़ा सा हल्का सा लॉग के बारे में बता दूं। उसके बाद बाद में आपके बिल्कुल बिजनेस मैथ्स में लॉग टेबल का, एंटी लॉग टेबल का जबरदस्त रोल है, और आपको एग्जाम में लॉग टेबल और एंटी लॉग टेबल आपको मिलेगा पेपर में। क्या होता है लॉग वो समझिएगा। फॉर एग्जाम्पल आपको जो है फाइव रेज टू पावर आप थ्री सॉल्व कर सकते हैं, मैं जानता हूं। आप one twenty five, five raise to power four solve कर सकते हैं आप, फाइव रेज टू पावर आप फोर सॉल्व कर सकते हैं, फाइव रेज टू पावर आप फाइव सॉल्व कर सकते हैं, फाइव रेज टू पावर आप सिक्स सॉल्व कर सकते हैं, ये सब तो आप कर ही सकते हैं। लेकिन सिचुएशंस ऐसे भी अब आएंगे आगे, मैथमेटिक्स ऑफ फाइनेंस आपका एक यूनिट है कि आपको फाइव रेज टू पावर या कोई भी एक नंबर लीजिए, जरूरी नहीं फाइव हो, raise to power one by eight, तो पावर वन बाय एट कैसे सॉल्व होगा भैया? कैलकुलेटर में तो आप स्क्वायर कर सकते हो, रूट कर सकते हो, बट पावर वन बाय एट कैसे सॉल्व होगा? तो इसका जो एक जनरल जो मेथड होता है कि मान लिया कि पूरी वैल्यू एक्स के इक्वल है, तो यहां पर बोथ साइड टेकिंग लॉग। अब देखिएगा मैं कुछ अपनी मर्जी से एक तरफ नहीं दे सकता हूं, उससे जो क्वेश्चन है उसका उसमें इंपैक्ट आ जाएगा। उस इंपैक्ट को न्यूट्रल करने के लिए मुझे बोथ साइड वो काम करना पड़ेगा। आपको ऐड करना है बोथ साइड, सब्ट्रैक्ट करना है बोथ साइड, मल्टीप्लाई करना है बोथ साइड, डिवीजन करना है बोथ साइड, जिससे इसका इंपैक्ट जो है वो न्यूट्रल रहे। दोनों को मल्टीप्लाई करोगे कोई इंपैक्ट नहीं आएगा, दोनों को डिवाइड करोगे किसी पर्टिकुलर नंबर से कोई इंपैक्ट नहीं आएगा, दोनों में प्लस सेम नंबर, दोनों में माइनस सेम नंबर, कोई इंपैक्ट नहीं आता है, क्वेश्चंस आपका वही बना रहता है। इसलिए जो भी करेंगे दोनों में। तो लॉग का काम होता है पावर को पकड़ के नीचे उतार देना। तो इसलिए मैं क्या करूंगा, लॉग अब एक तरफ तो नहीं ले, ले सकता मैं अपनी मर्जी से, तो मैं दोनों तरफ लूंगा। तो जब मैं लूंगा यहां पर तो मेरे पास में क्या आ जाएगा, जैसे ही मैं इसके साथ में लॉग लगाऊंगा तो लॉग एक कमाल कर देता है। क्या कर देता है वो, लॉग एक कमाल कर देता है। वो क्या करता है, लॉग लगते ही पावर सीधा उठ के नीचे आ जाता है, पूरा पावर, और कुछ नहीं होता आपके पास में, लॉग आपके पास में सेवन हो जाएगा।
क्लियर है? अब आपको लॉग टेबल आपको दिया हुआ होगा, क्लियर है, जिसके अंदर आप लॉग सेवन की आप वैल्यू रिप्लेस कर सकते हैं। जीरो पॉइंट समथिंग कुछ भी जो भी वैल्यूज है आप इसकी वैल्यू रिप्लेस करके एट से डिवाइड करेंगे तो आपके पास में एक वैल्यू आ जाएगी लॉग एक्स। अब आपको तो एक्स निकालना था ना, क्योंकि इसको आपने एक्स कंसीडर करा था, इसकी वैल्यू एक्स है तो एक्स की वैल्यू निकालना है। तो अब लॉग नीचे चला जाएगा, तो लॉग रेसिप्रोकल में होने का मतलब होता है एंटी लॉग। एंटी लॉग आपके पास और ये वैल्यू ऐसी ही रहेगी। और बाद में बताऊंगा डिटेल में, फिलहाल अभी लॉग क्या है वो समझिए। तो आपका एंटी लॉग, अब एंटी लॉग की भी टेबल आपको दी हुई होगी, तो आप एंटी ये वैल्यू है उसकी देख करके आप वैल्यू रिप्लेस कर देंगे तो एक्स की वैल्यू आ जाएगी। तो मतलब लॉग का काम क्या होता है, बेसिकली लॉग का काम ये होता है कि ऐसे पावर को सिंप्लीफाई करना, ऐसे पावर को सॉल्व करना। लेकिन मैं खैर इसको कैलकुलेटर से भी सॉल्व कर करके दिखा सकता हूं, लेकिन जब टाइम आएगा तब मैं इसको कैलकुलेटर से भी सॉल्व करके बताऊंगा कि बिना लॉग के कैलकुलेटर से कैसे आप कर सकते हैं। हर चीज, ई की वैल्यू, लॉग की वैल्यू, सारी वैल्यू कैलकुलेटर से बता दूंगा मैं, प्रेजेंट वैल्यू, फ्यूचर वैल्यू सब। बट फिलहाल अभी आप बच्चे लॉग का क्या मतलब इतना ही होता है कि पावर को सिंप्लीफाई करना, पावर को सॉल्व करना। ठीक है बच्चे, तो यहां पर आपके पास में अगर आप देखते हैं तो आपके पास एक फंक्शन है लॉग फाइव। लॉग फाइव का मतलब आप समझ लीजिए बस इतना ही है कि आप क्या गिवन है, f x equals to log five. हाँ, आप जो कमेंट कर रहे हैं मैं उसको देख रहा हूं। आपके पास में डेरिवेटिव लेना है आपको अपने फंक्शन का, एफ एक्स का, ठीक है बच्चे, with respect to dx। Basically log five, अगर आप टेबल से कोई वैल्यू रिप्लेस करोगे तो कोई एक कांस्टेंट नंबर ही तो आएगा। बेसिकली क्या ये ये क्या है, एक कांस्टेंट कांस्टेंट नंबर ही तो है बच्चे। सर डी पार्ट अगेन, ठीक है अर्शिन, मैंने देख लिया है, मैं अभी करवा दूंगा। हाँ जी, तो आपके पास में जो है आ, ये कांस्टेंट नंबर, क्योंकि लॉग फाइव टेबल से देखोगे जीरो पॉइंट समथिंग आएगा तो एक कांस्टेंट नंबर है, और कांस्टेंट नंबर का डेरिवेटिव क्या होता है बच्चे, जीरो होता है। बात समझे या नहीं समझे, क्लियर है? कोई डाउट किसी बच्चे को? चलिए फिर आगे बढ़े। अब डी पार्ट कह रहे हो, ये डी पार्ट, तो डी पार्ट में आपके पास फंक्शन क्या है, f x equals to, already मैं सॉल्व कर चुका हूं बच्चे इसको, पर फिर भी एक बार आप देख लीजिए अगर आप डाउट पूछ रहे हैं तो, x cube plus one upon x ये है। पहले आप अपने फंक्शन को थोड़ा सिंप्लीफाई करें, अगर आप इसका डेरिवेटिव नहीं ले पा रहे हैं, नीड है इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करने की, क्योंकि प्लस माइनस होता है तो डिनोमिनेटर सबके नीचे होता है। तो x की पावर थ्री अपॉन एक्स यहां पर भी है और प्लस वन बाय एक्स यहां पर भी है। तो आप सॉल्व करेंगे एफ एक्स इक्वल्स टू, ये आपका x से तीन x into x into x है और नीचे एक x है, तो ये x की पावर टू बचेगा और ये प्लस वन बाय एक्स बचेगा। अब सिंप्लीफाई हो गया। अब डेरिवेटिव लेता हूं मैं, डेरिवेटिव किसका, एक फंक्शन का। बच्चे देखिए बार बार हैंड रेज मत कीजिए क्योंकि उससे एक साउंड क्रिएट होता है और साउंड क्रिएट होने से वो माइक में आवाज जाती है, फिर जब आप रिकॉर्डेड क्लासेस को देखेंगे तो आपको वो इरिटेटिंग वॉइस लगेगी, इसलिए मैं जो है हैंड रेज नहीं लेता हूं। सर बी पार्ट, अब इतना मतलब पहले पढ़ाया तो बच्चे एक बात देखिएगा, मैं इस चीज को आप रिपीट जो आप डी पार्ट बी पार्ट कह रहे हैं, मतलब इसका ये हुआ कि आप जो है लेट ज्वाइन कर रहे हैं क्लासेस को, है ना। तीस बच्चे, हाँ क्लासेस को लेट ज्वाइन कर रहे हैं मे बी, इस, इसलिए शायद आप पूछ रहे हो। तो बच्चे नहीं, साथ साथ आप डाउट पूछेंगे, साथ साथ मैं आपकी जो है देख रहा हूं, क्योंकि एक बच्चा अभी थोड़ी देर बाद आएगा तो बोलेगा तो हम क्लासेस तो ऐसे चलती रहेगी। हाँ जी, अब इसको हम डेरिवेटिव लेंगे इसका, किस फंक्शन का, डी अपॉन डी एक्स। वैसे इसको ऐसे भी लिखते हैं कि मैं डेरिवेटिव लेने जा रहा हूं x square plus one by x का। अब क्या आएगा, ये तो आपके पास में टू एक्स हो गया। अब ये वन, वन अपॉन एक्स का जो डेरिवेटिव होता है, one upon minus one upon x square, first class देखिएगा उसमें बताया हुआ है क्यों होता है, वो भी रूल बता रखा है मैंने, क्योंकि वन अपॉन एक्स आपका बेसिकली क्या होता है, अगर आप सॉल्व करेंगे तो इसको x raise to power minus one, solve करेंगे तो minus one into x raise to power minus two. अब इसको सॉल्व करेंगे तो माइनस, अब ये आपके पास में क्या जाएगा, one upon x raise to power two, तो ये वही तो हो गया आपके पास में, वन अपॉन एक्स क्या आया आपका। पर लास्ट क्लास में मैंने अच्छे से एक्सप्लेन करा हुआ है स्लोली स्लोली, तो आप उसको देखिएगा। तो ये आपके पास में डेरिवेटिव हो गया, ठीक है बच्चे। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। हाँ जी, e raise to power t, एक आपके पास में ई टेबल भी होती है, आपके पास में एक एफ एक्स फंक्शन है। तो बेसिकली जो ई की जो ये ई की value e raise to power something आपके पास में क्या है, कांस्टेंट नंबर है। क्या होता है ये, ये कांस्टेंट नंबर होता है। E raise to power something is always एक कांस्टेंट नंबर। आपको ये ई का टेबल रहता है उसमें देख के आप बता सकते हो, तो एक कांस्टेंट नंबर है। तो आप डेरिवेटिव कभी भी अगर आप, आप डेरिवेटिव अगर आप कभी भी एक कांस्टेंट नंबर का कर रहे हैं तो आपको बेसिक रूल पता है कि आप डेरिवेटिव करने जा रहे हैं, किसका करने जा रहे हैं आप, आप एक कांस्टेंट नंबर का करने जा रहे हैं, कांस्टेंट नंबर का आप डेरिवेटिव लेने जा रहे हैं। तो आपको पता है कि क्या रिजल्ट रहता है इसका, डी और आपके पास में एफ। बच्चे ये पहले प्रैक्टिस कर लीजिए, कोई प्रॉब्लम किसी बच्चे को नहीं आएगी इससे। सॉल्व करेंगे तो आपके पास में कांस्टेंट जीरो, क्लियर है। अब आपके पास में यहां पर फिर से एक कहानी आपके पास में आ गई। ये तो खैर एक कांस्टेंट नंबर है आपके पास में। अब मैं आई पार्ट की बात कर रहा हूं। देखिए आपके पास में एफ एक्स फंक्शन है, थोड़ा सिंप्लीफाई करने की नीड लग रही है, तो आप क्या कर देंगे फाइव बाई टू, क्लियर है बच्चे। और यहां पर आपके पास में क्या है, ये पूरा का पूरा ब्रैकेट में लिखेंगे x raise to power four minus three, ठीक है। थोड़ा सिंप्लीफाई करते हैं क्योंकि आप किसका डेरिवेटिव लेंगे। अभी तो मैं चेन रूल से भी हो जाएगा ये आपका इजीली, ठीक है, पर मैं चेन रूल अभी नहीं समझाया हुआ है तो चेन रूल के थ्रू मैं नहीं कर रहा हूं, ठीक है। फाइव बाई टू आप ये दोनों को मल्टीप्लाई करेगा तो x raise to power four को भी कर रहा है और ये फाइव बाई टू इसको भी करेगा, तो क्या हो जाएगा ये five by two, fifteen by two, ये इसको ही मल्टीप्लाई करेगा, ब्रैकेट लगाए, ठीक है। अब आप इसको सॉल्व करेंगे, जब डेरिवेटिव लेंगे आप अपना डी अपॉन डी, आप जो है किसका आपका फंक्शन है ना एफ एक्स, तो डेरिवेटिव ले रहे हैं आप अपने एफ एक्स फंक्शन का with respect to d x. आप सीधा डेरिवेटिव ले लीजिए, तो लिख दीजिए कि मैं डेरिवेटिव लेने जा रहा हूं किसका, five by two x raise to power four minus fifteen by two का। और अब आप इसको सॉल्व करते हैं, डेरिवेटिव आप अपने फंक्शन का ले रहे हैं dx। अब सॉल्व करेंगे हम यहां पर five by two into four into x raise to power three. Clear है क्या होगा? ये आपका कांस्टेंट नंबर है, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, फोर नीचे आ जाएगा और एक्स की पावर थ्री, और ये कांस्टेंट नंबर हो गया, इसका डेरिवेटिव लेंगे तो क्या होगा, जीरो। तो सिंप्लीफाई करेंगे आप तो आपके पास में क्या आएगा, ten x raise to power three, ten x raise to power three. बिल्कुल सही श्रुति भाई साहब, कंफर्टेबल हो रहे हैं आप लोग, समझ में आपको आ रहा है? बताएंगे जरा, कोई डाउट किसी बच्चे को तो प्लीज पूछिए। कंफर्ट नॉन मैथ्स बैकग्राउंड के बच्चे प्लीज आप कमेंट करें ताकि मुझे आपका स्टेटस पता लगे, नहीं तो जिन बच्चों का मैथ्स बैकग्राउंड है वो तो एक बार इंट्रोडक्शन कर दूंगा मैं, उसमें चीजों को पकड़ लेंगे क्योंकि पहले उन्होंने ये चीजें की हुई हैं। आप लिखेंगे जी भैया नॉन मैथ्स बैकग्राउंड मेरा रहा है और मुझे मेरे ये प्रॉब्लम फेस कर रहा हूं, या फिर मुझे अब कंफर्टेबल फील हो रहा है, लिखिए बच्चे। ये क्लास मेरी नहीं है, ये क्लास आपकी है, तो आपका पार्टिसिपेट करना जरूरी है। मैं एक घंटा बोलता रहूंगा बट मुझे पता ही नहीं लगेगा मेरे स्टूडेंट का क्या स्टेटस है, तो फायदा क्या। अब बच्चे इसको आप सॉल्व कर सकते हैं इजीली, कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। अब आपके अब इनफ आपकी प्रैक्टिस हो रही है। चलिए देखिए जरा, आपके पास में एक फंक्शन है और कॉलेज ही बता देंगे साथ साथ, फंक्शन आपके पास में है तो मैं इसका डेरिवेटिव ले रहा हूं। जो रेगुलर के हैं वो कॉलेज ही बता दीजिए, जो sol के हैं वो भी अपना बता देंगे कि sol है, डी अपॉन डी एक्स। जहां डेरिवेटिव ले रहे हैं आप अपने इस फंक्शन का, डायरेक्ट ले लीजिए, नहीं तो आपको ये भी करते हैं कि कई बार हम ऐसे भी लिख देते हैं कि हम डेरिवेटिव लेने जा रहे हैं, तो माइनस टू एक्स की power two plus three by two x plus x raise to power four upon four plus two ये रहा। तो डेरिवेटिव ले रहे हैं हम डी अपने एक फंक्शन का, जो फंक्शन मेरे पास में एफ एक्स है और अपॉन में डी एक्स। यहाँ देखेंगे अगर आप डेरिवेटिव लेंगे तो क्या आ जाएगा, माइनस फोर एक्स, यहाँ पर तो सिर्फ आपका एक्स ही है, बाकी कांस्टेंट नंबर है तो सिर्फ कांस्टेंट नंबर रह जाएगा। यहाँ पर फोर नीचे आते फोर फोर कट जाएगा तो एक्स की पावर थ्री बचेगा, कि फोर नीचे आते ही कट जाएगा, कांस्टेंट नंबर जीरो हो जाएगा। तो ये आपका यहाँ पर इसका डेरिवेटिव आया है। क्लियर है बच्चे?